चाहे सिलाई मशीन इंडस्ट्रियल हो या फिर सिलाई मशीन काली वाली अम्ब्रेला मशीनें हो या फिर जो मल्टी पैटर्न वाली इलेक्ट्रिक सिलाई मशीनें आती है कंप्यूटर वाली, वो सिलाई मशीनें हो, किसी भी सिलाई मशीन में जिन सिलाई मशीनों में सिंगल नीडल यानी सिंगल सुई लगी रहती है उन मशीनों की बात कर रहा हूँ। उन मशीनों में कपड़ा सिलते समय अगर जो कपड़े की सिलाई होती है ख़राब आती है, या फिर कपड़े के ऊपर की सिलाई या फिर कपड़े के नीचे की सिलाई किसी प्रकार की भी ख़राब आती है तो क्यों आती है और कितने प्रकार की सिलाई ख़राब आती है और किस प्रकार के ख़राब सिलाई को कैसे सही करते हैं, चलिए जानते हैं। ये देखिए आपके मोबाइल स्क्रीन पे एक एनिमेशन दिखाई दे रहा है। इस एनिमेशन को पहले ध्यान से समझिए कि कौन सा पार्ट क्या है। ये देखिए, ये हो गया हमारा सिलाई मशीन का प्रेशर बूट, देख रहे हैं ना, ये प्रेशर बूट हो गया। प्रेशर बूट के नीचे हमारा लगा हुआ है कपड़ा डबल लेयर में। जो हमारा ऊपर वाला कपड़ा है ये है ब्लू कलर का और जो नीचे वाला कपड़ा है ये है हमारा रेड कलर का। ठीक है, इतना क्लियर हो गया। अब ये देखिए हमारे सिलाई मशीन की हो गई सुई, और सुई में कौन सा धागा लगा हुआ है, है रेड कलर का, जो हमारे सिलाई मशीन के टेंशन से होके सुई में आ रहा है। ठीक है, और ये हो गया हमारा नीचे कपड़े के नीचे सिलाई मशीन का शटल, और शटल में लगा हुआ है बॉबिन केस, और बॉबिन में हमारा जो धागा लगा है वो लगा है ग्रीन कलर का। ठीक है, इतना क्लियर हो गया, समझ गए ना। अब देखिए सारा फंडामेंटल क्या होता है, ध्यान से समझिए, वीडियो को बिल्कुल स्किप मत कीजिएगा, एक एक बात को ध्यान से समझिएगा और समझ में आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। देखिए जब भी हम अपने सिलाई मशीन में कपड़ा सिलते हैं तो जो हमारी सिलाई मशीन की सुई होती है वो सुई हमारे कपड़े को आर पार करते हुए शटल के अंदर आती है, और जब शटल के अंदर आती है तो जो शटल का ये हुक होता है, ये हुक सुई के धागे को ऐसे पकड़ के नीचे घुमाते हुए लेके आता है और फिर ऊपर ले जाके छोड़ देता है। जब हमारा शटल का हुक सुई के धागे को ऊपर ले जाके छोड़ देता है तो हमारा सुई का धागा बॉबिन के धागे को पकड़ के ऊपर खींच के लेके जाता है। जब हमारा सुई का धागा बॉबिन के धागे को खींच के ऊपर लेके आता है तो जो दोनों धागे का गांठ बनता है ना बीच में, देखिए जो ये गांठ है, ये गांठ अगर कपड़े के सेंटर में आता है तो आपकी सिलाई बिल्कुल परफेक्ट आती है। जो कपड़े की सिलाई होती है देखने में काफ़ी खूबसूरत लगती है और अच्छी क्वालिटी की सिलाई होती है। अगर यही मान लीजिए जो आपके बॉबिन केस का धागा है, अगर वो धागा लूज हो जाए तो लूज होने से क्या होगा कि जो हमारी सिलाई मशीन की सुई है ना, जब हमारे बॉबिन के धागे को खींच के ऊपर लेके जाती है, हमारा बॉबिन का धागा लूज होने के कारण से जो हमारा सुई का धागा है वो धागा बॉबिन के धागे को खींच के ऊपर लेके चला जाता है। यानी कि जो हमारा गांठ है सेंटर में होना चाहिए वो हो जाएगा ऊपर, अगर धागा बॉबिन का लूज होगा तो, समझ गए ना। और जब ऊपर हो जाएगा गांठ तो क्या होगा, देखिए जो हमारा बॉबिन में धागा लगा हुआ है वो धागा हमारा वहाँ ऊपर में बीच बीच में बिंदी बिंदी यानी कि दाना दाना दिखाई देने लगेगा।
अब वही मान लीजिए इसको उल्टा कर दीजिए, मान लीजिए जो आपका सुई का धागा है वो धागा लूज हो गया, तो उस धागे को लूज होने से क्या होगा कि जो हमारी नीचे की सिलाई है, जो बोबिन वाला धागा है, बोबिन केस का धागा, वो धागा हमारी नीचे की सिलाई में बिल्कुल सीधा फ्लैट हो जाएगा और जो हमारा सुई का धागा है वो धागा हमारे नीचे की सिलाई में दाना दाना यानी बिंदी बिंदी दिखाई देने लगेगा। देखिए अगर आपकी सिलाई ऐसी आ रही है गुच्छा गुच्छा तो क्यों आती है, इसका कारण क्या होता है, ध्यान से देखिए। मान लीजिए आपकी जो सिलाई मशीन की सुई है, जो इसमें धागा लगा हुआ है, अगर ये धागा ज़्यादा ही लूज हो जाता है तो क्या होता है कि जब हमारी सिलाई मशीन की सुई का धागा जब ऊपर आता है, जो हमारा शटल है इसको छोड़ता है और जो धागा ऊपर आता है तो धागा लूज होने के कारण से क्या होता है कि ऊपर नहीं आ पाता है, नीचे ही इकट्ठा होने लगता है। जब नीचे ही इकट्ठा होने लगता है तो हमारी नीचे की सिलाई गुच्छा गुच्छा आने लगती है। तो समझ गए ना कि नीचे की सिलाई गुच्छा गुच्छा क्यों आती है। अब इसको उल्टा कर दीजिए, मान लीजिए अगर आपकी सिलाई ऊपर की सिलाई गुच्छा गुच्छा आती है तो क्या कारण होगा, अगर आपका बोबिन का धागा लूज होता है हद से ज़्यादा तो हमारी ऊपर की सिलाई गुच्छा गुच्छा आने लगती है। देखिए एक और सिलाई खराब आती है, वो कुछ इस प्रकार आती है कि जब भी हम कपड़े पे सिलाई करते हैं तो जो हमारी ऊपर की सिलाई होती है, धागा होता है, वो धागा काफ़ी टाइट होता है, जिसके कारण से जो हमारा कपड़ा होता है ऊपर का वो सिकुड़ने लगता है और नीचे का जो कपड़ा होता है बिल्कुल सही देखने में लगता है, लेकिन जो ऊपर की सिलाई होती है वहाँ पे कपड़ा हमारा सिकुड़ने लगता है और धागा काफ़ी टाइट हो जाता है। इसका कारण ये होता है कि अगर आपके टेंशन से जो धागा है अगर काफ़ी ज़्यादा टाइट होता है, काफ़ी ज़्यादा हद से ज़्यादा, तो इस कारण से ये प्रॉब्लम आती है। अब इसको उल्टा कर दीजिए, अगर मान लीजिए जो आपके कपड़े के नीचे की सिलाई है वो सिलाई काफ़ी टाइट आ रही है, यानी कि जो नीचे का धागा है वो बिल्कुल सीधा आ रहा है और कपड़ा को सिकुड़ ले रहा है, तो इसका कारण ये होता है कि जो आपका बोबिन केस का धागा है वहाँ आपके बोबिन केस से धागा काफ़ी ज़्यादा टाइट हो जाता है, इसलिए ये समस्या आती है। खराब सिलाई आने का एक और टाइप होता है, उसमें ये होता है कि जब भी हम कपड़े पे सिलाई करते हैं तो जो हमारा सिलाई का टाका होता है मशीन बीच बीच में टाका छोड़ने लगती है, यानी कि बीच बीच में टाका बड़ा आने लगता है। इसका दो कारण होता है। पहला कारण हमारी सिलाई मशीन के सुई रोड की गज की सेटिंग होती है। अगर सिलाई मशीन के सुई रोड की गज की सेटिंग ऊपर नीचे हिल जाती है तो इस कारण से समस्या आता है। दूसरा कारण हमारी सिलाई मशीन के सुई और शटल की टाइमिंग होती है। अगर सिलाई मशीन के सुई और शटल की टाइमिंग हिल जाती है तो इस कारण से भी ये समस्या आता है। यही चार टाइप होते हैं सिलाई खराब आने के और इनके यही सब रीजन होते हैं। इस वीडियो का जल्द ही मैं नेक्स्ट पार्ट लेके आने वाला हूं, जिसमें मैं आपको ये चारों टाइप की जो सिलाई खराब आती है इसको सही करने के बारे में बताऊंगा। तो दोस्तों आपको वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट करके बताएं, वीडियो को लाइक करें अच्छी लगी तो, और इस वीडियो को अपने उन दोस्तों को ज़रूर शेयर करें जो आपके दोस्त सिलाई करते हैं, सिलाई सीखते हैं या फिर सिलाई मशीन रिपेयर करते हैं, ताकि उनको भी कुछ अच्छा सीखने को मिल सके। और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, और सब्सक्राइब करने के बाद एक घंटी का निशान आएगा, उसको मुक्का मार के तोड़ दीजिए और ऑल पे सेट कर दीजिए, ताकि जब भी हम कोई वीडियो अपलोड करें तो उस वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक आसानी से पहुंच सके और आप हमारी वीडियो को सबसे पहले देख के कुछ अच्छा सीख सकें। तो मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिए, स्वस्थ रहिए, अपने परिवार का ख्याल रखिए। जाइए हमारे चैनल पे और भी काफ़ी सारी वीडियो पड़ी हुई हैं जिसे देख के आप बहुत कुछ सीख सकते हैं। जय हिंद।